Hello friends, welcome to your channel catalyst Soni and this is Soni Singh. Friends, आज मैं आप लोगों के लिए जो क्वेश्चंस लेकर आई हूँ MCQ है। ये क्वेश्चंस आपके लगभग सभी यूनिवर्सिटी में है। अगर हम आगरा की बात करें तो उनमें फ़र्स्ट ईयर में, अवध की बात करें तो सेकेंड ईयर में। तो इसलिए ये कहा जा सकता है कि एक ऐसा ये चैप्टर है, ये एक ऐसा मतलब बुक है, पेपर है जो कि कॉमन है सभी के लिए। अब जैसे आगरा का भी आ रहा है कि ओ एम आर बेस्ड होगा या नहीं होगा, तो हम अपने प्रिपरेशन जो है वो पूरा रखते हैं, देखते हैं आगे जो भी हो। तो आज मैं आप लोगों के लिए MCQ questions लेकर आई हूँ contemporary india and education से। चलिए स्टार्ट करते हैं। <clears throat> सबसे पहला क्वेश्चन आप लोगों को अपने स्क्रीन पर दिख रहा होगा। उससे पहले फ्रेंड्स, अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को हिट कर दीजिए। b.ed 1st year class चार बजे होता ही है, आप जानते ही हो, कभी लाइव लेती हूँ, कभी रिकॉर्डिंग देती हूँ। और उसके साथ साथ अगर आपको पेड नोट्स, पेड क्लास चाहिए, Chaudhary Charan Singh university, agra university, Awadh university, Bihar university, Bihar BEd entrance, Agra और अवध का सेकेंड ईयर का भी क्लास चलता है, तो इनमें से किसी का भी चाहिए तो जो नंबर आपको दिया गया है उस नंबर पे आप मैसेज या कॉल कर सकते हैं। कॉल करने का टाइमिंग आपको दो बजे से लेकर के छः बजे तक करेंगे तो ज़्यादा बेटर रहेगा, आ, क्योंकि स्टाफ हमारे उसी टाइम में रहते हैं तो वो रिसीव कर पाएंगे। अदरवाइज़ आप जो है मैसेज कर सकते हैं, व्हाट्सएप कर सकते हैं। चलिए, भारत में अंग्रेजी शिक्षा का मैग्ना कार्टा किसे कहा जाता है? मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है कि भारत में अंग्रेजी शिक्षा का मैग्ना कार्टा किसको कहा जाता है। तो ये मैं बता दूं आपको, वुड डिस्पैच को कहा जाता है 1854 में। क्यों? क्योंकि जब आ, सबसे पहले तो मैं इसको थोड़ा सा हिस्ट्री आपका याद करवाऊंगी। 1813 में जो चार्टर एक्ट पास हुआ, उसके बाद जो पाश्चात्य और प्राच्य में लोगों में जो लड़ाइयाँ हुई, उस लड़ाइयों को विवाद जो हुआ उसको सुलझाने के लिए मेकाले मिनट आया। मेकाले को जो है रिस्पॉन्सिबिलिटी दी गई वो मामला सुलझाने के लिए। तो मेकाले ने इंग्लिश की इतनी तरफदारी कर दी, इतनी आ, बोल सकते हैं इतनी उस इंग्लिश को इम्पोर्टेंस दे दी कि जो इंडियन लैंग्वेज थे या इंडियन जो साहित्य थे उसको बहुत ही नीचा दिखा दिया, जिसकी वजह से ये प्रॉब्लम थमा नहीं, इवन बढ़ ही गया। फिर उसके बाद से इसी की वजह से फिर 1854 में चार्ल्स वुड को जो है आ, बोला गया कि इसको आप अपने तरीके से देखिए कि इंडियन एजुकेशन को किस तरह से आ, किया जाए, इसके बारे में आप एनालिसिस कीजिए। तो वुड चार्ल्स वुड ने जो है अपना एनालिसिस रखा, जो आ, बोल सकते हैं मेकाले ने जो बहुत ही तीखे वर्ड्स यूज़ किए थे उसी को वुड डिस्पैच ने बहुत पोलाइट वर्ड में और इंडियन एजुकेशन में इंडियन लैंग्वेजेस को रखते हुए इंग्लिश को ही, इंग्लिश का ही जो है सब जगह बोलबाला कर दिया। तो यही इसीलिए इसको मैग्ना कार्टा कहा जाता है। आ, इसके बाद से जो है जो चीज़ें चेंज हुई हैं इंडियन एजुकेशन में, वो अभी तक उसका छाप देखने को मिलता है। तो वुड डिस्पैच अठारह सौ चौवन में चार्ल्स वुड ने दिया था, उसी को मैग्ना कार्टा बोलते हैं। ठीक है, नेक्स्ट में देखें, सेकेंड हमारा है भारत की नई राष्ट्रीय शिक्षा नीति की घोषणा किस वर्ष की गई थी? देखिए, भारत की जो नई राष्ट्रीय शिक्षा नीति जो घोषणा की गई वो हुआ था 1986 में। 1986 में ये क्यों हुआ, इसके पीछे भी एक स्टोरी है। राजीव गांधी उस समय जो है प्राइम मिनिस्टर थे और वो उन्हों वो जो है टेक्नोलॉजी साइंस ये सब में उनका थोड़ा इंटरेस्ट ज़्यादा था ही, तो उनको ये लग रहा था कि अब जा कर के जो पूरा ये है वर्ल्ड है वो चेंज होने वाला है और टेक्नोलॉजी एक बहुत इम्पॉर्टेंट रोल प्ले करने वाला है। तो उनको ये देखने में लगा कि टेक्नोलॉजी एंड साइंस के अगर दृष्टिकोण से देखें तो हम बहुत पीछे हैं। तो इसलिए उन्होंने अपने बहुत सारे जो शिक्षा के सलाहकार हैं उन लोगों से मीटिंग की, उन लोगों से जो है उन्होंने सलाह मशवरा किया। उसके बाद से उन्होंने ये डिसाइड किया कि हम एक ही शिक्षा नीति लाएंगे जो कि पूरे इंडिया में चलेगा, और वो राष्ट्रीय शिक्षा नीति थी। तो 1986 में जो है राष्ट्रीय शिक्षा नीति को लाया गया ये आम, करने के बाद, ठीक है। फिर आपका नेक्स्ट है विश्व विश्वविद्यालय अनुदान आयोग, वर्तमान में विश्वविद्यालय विकास आयोग हो गया है, की स्थापना किस वर्ष की गई? तो इसकी स्थापना कब हुई थी? 1956, 1986, 1961, 68। तो मैं बता दूं इसकी स्थापना जो है 1956 में हुई। कब हुई? 1956 में। जब 52 में सेकेंडरी एजुकेशन आया, सेकेंडरी एजुकेशन को लेकर के जो है नीति बनाई गई, उसके बाद इनको ऐसा एहसास हुआ, फेल हुआ। माध्यमिक शिक्षा आयोग जो सेकेंडरी एजुकेशन बोर्ड जो बनाया गया था वो फेल हो गया था। तो इनको ऐसा हुआ कि हमें जो है यूनिवर्सिटी लेवल पर एक ऐसी संस्था होनी चाहिए जो इन सारी चीज़ों को अलग से देखे। तो इसलिए विश्वविद्यालय अनुदान आयोग उस समय नाम जाना जाता था और अब जो है विश्वविद्यालय आय विकास आयोग के नाम से जाना जाता है। तो इसकी स्थापना की गई, कब की गई? 1956 में। हो गया तीन क्वेश्चन। चौथे क्वेश्चन पर आते हैं। राष्ट्रीय शैक्षिक अनुसंधान और प्रशिक्षण परिषद की स्थापना कब की गई? देखिए, 1947 के बाद से हर तरफ से इंडिया जो है हिला हुआ था। फिर उसके बाद से जो है विभाजन हुआ, पाकिस्तान और इंडिया जो है अलग हुए। तो उसके बाद अब शिक्षा पर ध्यान देने की बात आ रही थी। तो एजुकेशन पे जो ध्यान देने का जो नज़रिया था, इन्होंने पहले माध्यमिक शिक्षा को पकड़ा कि हम उसको पहले सही करते हैं।
तो वहाँ पे उतनी बात बनी नहीं। फिर उसके बाद इनको लगा कि हर एक शिक्षा में जो है हमें एक अलग-अलग ऐसे संस्था चाहिए जो उसको बारीकी से देखे और उसके लिए रूल रेगुलेशन बनाए। तो उसके बाद ऐसा उन्हों उन्हें लगा कि ठीक है, शिक्षा में तो हमने कर लिया, बाकी एजुकेशन कैसे देना है, रूल्स रेगुलेशन, लेकिन जो शिक्षा देने का हमारा मीडियम है टीचर, उसके लिए भी तो हमें कुछ करना होगा। तो उसी के लिए जो है एन सी आर राष्ट्रीय शैक्षिक अनुसंधान प्रशिक्षण परिषद की स्थापना की गई। और ये स्थापना कब हुई थी? तो ये स्थापना मैं आपको बता दूं आपका जो हुआ है 1961 में। 56 में हमने आयोग खोल दिया, विश्वविद्यालय आयोग। 1960 मतलब पाँच साल में हमें ये भी रियलाइज हुआ कि अच्छा भाई हमारे जो टीचर है उनको भी ट्रेनिंग की ज़रूरत है, उनके लिए भी एक चाहिए। तो 61 में तो धीरे धीरे बोलते हैं ना कि पूरी तरीके से बिखरे हुए घर को जो भारत था, इंडिया था, उसको धीरे धीरे समेटा जा रहा था। तो one by one, one by one changes आ रहे थे। वही सारे चेंजेस आपको याद रखने हैं, क्यों, कैसे या किस लिए वो चेंजेस आए। जब आप क्यों, कैसे, किस लिए वो चेंजेस आए तो एग्जैक्टली डेट याद रखने में आपको प्रॉब्लम नहीं होगी, क्योंकि पता होगा कि पहले ये नियम बना था, ये नियम फेल हुआ या नहीं चला या सक्सेसफुल हुआ, उसके बाद ये नियम आया। तो एक दूसरे से जब इंटरकनेक्टेड रहता है तो याद करना ईजी होता है। तो ये हो गया आपका फोर्थ क्वेश्चन। फिफ्थ क्वेश्चन में आते हैं, राष्ट्रीय साक्षरता मिशन की शुरुआत कब हुई? ये राष्ट्रीय साक्षरता मिशन मतलब पूरे नेशन की तरफ से ये एक तरह से मिशन बनाया गया कि सभी को जो है हमें साक्षर करना है, सभी को जो है हमें पढ़ाना है। ये कब हुआ? तो इसका आंसर मैं आपको बता रही हूँ, इसका आंसर है 1988। जब राष्ट्रीय शिक्षा नीति बनी थी उसमें ये एक उद्देश्य रखा गया था कि भारत के प्रत्येक बच्चे को जो है शिक्षा मिलनी चाहिए। तो उसी को सक्सेसफुल बनाने के लिए राष्ट्रीय साक्षरता मिशन की शुरुआत की गई। तो ये 1988 में हुआ। सिक्स नंबर, शिक्षा के ten plus two plus three pattern के लिए सर्वप्रथम सुझाव किसने दिया? देखिए, अगर <clears throat> मैं बोलूँ लागू करवाने का तो ये तो कोठारी आयोग ने किया था, लेकिन सबसे पहले कंफ्यूज मत होइएगा, लागू करवाया कोठारी आयोग ने है, लेकिन सबसे पहले सुझाव किसने दिया था वो ध्यान में रखिएगा। तो ये आपका ऑप्शन है बम्बे बम्बई विश्वविद्यालय आयोग 1921 31, मद्रास, कलकत्ता या दिल्ली। तो मैं बता दूं, सबसे पहले सुझाव देने वाले जो है कलकत्ता विश्वविद्यालय जो आयोग था 1917 और टू 19, ये जो वहाँ पे चला था वो उन्होंने दिया था कि हमारा जो पैटर्न है शिक्षा का वो ten plus two plus three पे रखा जाए।
उसके बाद कोठारी आयोग के बाद वो 1964 में जो कोठारी आयोग आया उसके बाद उसको लागू करने का सोचा गया। लेकिन पहले जो है प्रॉब्लम, पहले जो है सुझाव कलकत्ता विश्वविद्यालय आयोग ने दिया था, जिसका डेट है 1917 और 19। ठीक है, याद रहेगा, रखना ही पड़ेगा। ऑब्जेक्टिव में आप लोग मार अगर खाओगे ना तो आप लोग इसी से खाओगे, क्योंकि डेट याद रख नहीं रखने का तो आपको एक प्रॉब्लम है ही। चलिए आ गया, भारतीय शिक्षा के टेन प्लस टू थ्री आकार की सिफारिश किसने की? इसलिए मैंने इसको भी डाल दिया है कि भाई क्वेश्चन थोड़ा सा मतलब आप उसमें कंफ्यूज ना हो जाए और मार्क्स ना चला जाए। तो ये तो कोठारी आयोग है, मैंने आपको बता भी दिया है, ठीक है ना। कोठारी आयोग ने इसकी सिफारिश की थी, सुझाव वहाँ सिफारिश यहाँ, उसके बाद लागू भी हुआ था। एट नंबर, टेन प्लस टू शिक्षा पद्धति लागू की गई, कब लागू की गई ये शिक्षा पद्धति? जो हमारी शिक्षा नीति बनी उस समय, राष्ट्रीय शिक्षा नीति। यहाँ पे कोठारी आयोग का गलत डेट डाला गया है, ठीक है। तो राष्ट्रीय शिक्षा नीति 1986 जब बनाया गया तब कोठारी आयोग ने सिफारिश की ही थी, तो उसके बाद से लागू कर दिया गया, बाकी बहुत सारे रिसर्च करने के बाद। ऑपरेशन ब्लैक बोर्ड नामक कार्यक्रम कब शुरू किया गया था? अभी रिसेंटली चार बजे के क्लास में जो है ऑपरेशन ब्लैक बोर्ड नामक ऑपरेशन ब्लैक बोर्ड का चैप्टर मैंने आपको कंप्लीट करवाया गया है, करवाया है कि उसमें एक्चुअली में क्या होता है और कौन से ईयर में हुआ था। तो वो अगर आप डीपली किए होंगे तो इसका आंसर तो आप दे ही देंगे, अब नहीं किए होंगे तो फिर तो बात अलग है। तो ये कब हुआ था, देखिए इसमें कंफ्यूज करने के लिए दिया है। वहाँ पर ऑपरेशन ब्लैक बोर्ड जो है 1986, 87 या यहाँ पे 1987, 88 भी दिया, दोनों दिया है। अब इसमें से आप सोचोगे कि मैम कौन सा होगा, 87 तो है, दोनों में 87 है, लेकिन 88 के साथ है या 86 के साथ है? तो मैं बता दूं 87 है, जो ब्लैक बोर्ड है, ऑपरेशन ब्लैक बोर्ड 1987 के नाम से जाना जाता है। तो ये 1987 में स्टार्ट हुआ, 88 तक चला था, तो इसीलिए 1987 और 88 लीजिएगा, 1986, 87 मत लीजिएगा, ठीक है। अब अभी एक और क्वेश्चन उसी से बना। ऑपरेशन ब्लैक बोर्ड कार्यक्रम का उद्देश्य है, उसका उद्देश्य क्या था, किस चीज से रिलेटेड था ब्लैक बोर्ड? प्राथमिक विद्यालय में शिक्षा के लिए बुनियादी सुविधाएं जुटाना, एक शिक्षक और विद्यालय में एक और शिक्षक की व्यवस्था करना, और सभी स्तर पर गणित व विज्ञान की पढ़ाई का स्तर ऊंचा उठाना, या उपयुक्त सभी।
तो देखिए ब्लैक बोर्ड जो था वो सभी के लिए था। सबसे पहले तो बताऊं, ऑपरेशन ब्लैक बोर्ड जो मेन मेजरली जो उसका उद्देश्य था वो था कि प्राथमिक ही प्राथमिक विश्वविद्यालय में जिन भी चीज़ों, जिन भी सुविधाओं की ज़रूरत है उसको जो है इकट्ठा करवाएं। दूसरा इसका उद्देश्य था कि एक टीचर, एक जेंट्स टीचर, एक लेडी टीचर जरूर होने चाहिए प्राइमरी स्कूल में। दो कंपलसरी दो की बात की गई, ठीक है। तीसरा जो था, जो क्योंकि सामान जुटाने की बात हुई तो सामान इसलिए जुटाया जा रहा था ताकि जो मैथ्स और साइंस के, स्पेशली मैथ्स एंड साइंस का जो क्लास है उसके स्टैंडर्ड को ऊपर उठाने के लिए। तो ये सभी तीनों हैं, ठीक है। नवोदय विद्यालय में दाखिला किस कक्षा में होता है? नवोदय का टेस्ट तो देते रहते हो, पता होगा ना, सिक्स से होता है। नवोदय में दाखिला जो है छठी क्लास से होती है। क्वेश्चन है, नवोदय विद्यालय के संदर्भ में कौन सा कथन सही है? सन 1986 में देश के प्रत्येक गांव में एक मॉडल स्कूल की स्थापना करने का निर्णय लिया गया था। नवोदय विद्यालय बहुत ही लोकप्रिय शिक्षण संस्था संस्थापन है जिसमें प्रतिवर्ष तीस हजार नए छात्रों को प्रवेश दिया जाता है। यही सही है, बी नंबर। मुझे तो आंसर पता है इसलिए मैं पहले ही बता रही हूँ। बी नंबर है कि ये आ, बहुत स्ट्रिक्ट और बोला जाता है कि बहुत अच्छी पढ़ाई होती है, इसका कंपटीशन निकालना पड़ता है और हर साल जो है तीस हज़ार नए छात्रों का एडमिशन करवाता है। मुक्त विश्वविद्यालय यानी कि ओपन यूनिवर्सिटी जो आप लोग डिस्टेंस से करते हो क्लास, उसका उसकी उसकी स्थापना जो है सबसे पहले कहाँ पर हुई थी? संयुक्त राष्ट्र अमेरिका, जर्मनी, इंग्लैंड या भारत? तो ये मैं बता दूं इंग्लैंड में हुई थी। ब्रिटिशर्स एजुकेशन में थोड़ा सा अपडेटेड थे तो ये इंग्लैंड में ये चीज़ें जो है स्थापना इसकी सबसे पहले हुई थी। फोर्टीन्थ, मुक्त विश्वविद्यालय की स्थापना का विचार सर्वप्रथम किसने दिया था? ये जो ओपन यूनिवर्सिटी था इसका जो सुझाव किसने दिया था? आपका ऑप्शन है Clement Attlee, Winston Churchill, Hector Munro, नहीं हॉरल्ट विल्सन। याद रखिएगा विल्सन, ये सब याद करने वाला है। अब हम बात करेंगे इंडिया की। इंडिया में कहाँ पे हुआ सबसे पहले? भारत में प्रथम खुला विश्वविद्यालय कहाँ स्थापित किया गया था? ओपन यूनिवर्सिटी, जिसमें क्लास करने की जरूरत नहीं होती थी। मैं बता दूं अन्नामलई, याद रखिएगा अभी भी नाम बहुत फेमस है अन्नामलई, ठीक है। इंदिरा गांधी राष्ट्रीय मुक्त विश्वविद्यालय इग्नो के नाम से हम जिसको जानते हैं, इग्नो की स्थापना कब हुई? आ, सबसे पहले बी 1985 में। कब हुई थी? 1985 में।
इंदिरा गांधी मुक्त विश्वविद्यालय का मुख्यालय कहाँ है? इसका जो है मेन जगह जो है वो कहाँ है? तो नई दिल्ली। आप देखते होंगे अगर किसी ने भी यूनो से कोई भी कोर्स किया है तो जो भी सर्टिफिकेट बनकर आता है वो दिल्ली से आता है। केंद्रीय अंग्रेजी एवं विदेशी भाषा संस्थान कहाँ है? हैदराबाद। याद रखिएगा ये इंग्लिश और विदेशी भाषा जहाँ पे मेन जो संस्थान है, मेन, मेन जो सेंट्रल है वो हैदराबाद में है। चलिए आगे बढ़ेंगे। ट्वेंटी नाइनटीन सॉरी नाइनटीन में भारतीय पशु चिकित्सा अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? पंतनगर, इज्जतनगर, लखनऊ, देहरादून। इज्जतनगर है। ये सब तो लर्न करने वाला है। ट्वेंटी जो हमारा आज का लास्ट क्वेश्चन होगा, भारतीय पशु चिकित्सा आईएसओ कहाँ स्थित है? ठीक है, भारतीय पशु चिकित्सा कहाँ स्थित है ये आपको बताना है। ऑप्शंस आपके हैं दिल्ली, कोलकाता, चेन्नई, बेंगलुरु। याद रखिएगा ये कोलकाता में है। कहाँ पे है? कोलकाता में। तो ये रहे आपके ट्वेंटी क्वेश्चंस जो आपके contemporary india and education से हैं। और भी बहुत सारे क्वेश्चन का सेट मैं रेडी कर रही हूँ, सारा आप लोगों को मैं दूंगी, करवाऊंगी ही, तो करते जाइए। मे भी कुछ चेंज हो जाए तो बहुत ही अच्छा रहेगा, नहीं हो तो भी हम अपनी तैयारी पूरी रखेंगे। फिर मिलूंगी आपसे। Till then have a nice day.